नमस्कार दोस्तों, fitter गुरुजी में आपका स्वागत है। हम fitter theory fourth semester जुलाई 2015 का पेपर सॉल्व कर रहे थे, जिसका यह सेकंड पार्ट है। फर्स्ट पार्ट में हमने 25 क्वेश्चन पूरे किए। इस सेकंड पार्ट के अंदर थ्योरी के 25 क्वेश्चन पूरे करेंगे। इस प्रकार हमारा ये है इस वीडियो के अंदर पेपर कंप्लीट 50 क्वेश्चन का हो जाएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो स्टार्ट करते हैं 26 क्वेश्चन से। क्वेश्चन है, चित्र में दिखाए गए वेबल गियर को पहचानिए। गियर चार प्रकार के गियर दर्शाए गए हैं डायग्राम के अंदर, इनमें से हमें वेबल गियर को पहचानना है कि इनमें से वेबल गियर कौन सा है। तो हमारा जो सी ऑप्शन है ये हमारा वेबल गियर है। सी ऑप्शन के अंदर हमारा वेबल गियर है, तो सी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उस फाउंडेशन बोल्ट का नाम बताएं जो सामान्यतः शीशे या सीमेंट के साथ ढाली और भरी जाती है। फाउंडेशन बोल्ट से संबंधित क्वेश्चन है, हमें उस फाउंडेशन बोल्ट का नाम बताना है जिसके अंदर शीशा, लेड या सीमेंट के साथ जो मटेरियल मिला के भरा जाता है। ऑप्शन है साधारण foundation bolt, rag bolt, I foundation bolt, bent type bolt. तो शीशे वह सीमेंट के साथ हमारा रैग बोल्ट भरा जाता है। बी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, rag bolt. Okay, next question हमारा, बाहरी निर्माण फैब्रिकेशन कार्य में इस्तेमाल होने वाले किलक सिरस, जिसे इंग्लिश में रिवेट हेड, का नाम बताएं। तो बाहरी निर्माण के फैब्रिकेशन कार्य के अंदर हम कौन से हेड का रिवेट प्रयोग करते हैं वो बताना है हमें। ऑप्शन है हमारे पास flat head, pan head, snap head, mushroom head. तो बाहरी कार्यों के लिए हम पैन हेड रिवेट का प्रयोग करते हैं। बी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, pan head rivet. Very most question है भाई, बाहरी फैब्रिकेशन कार्यों के लिए हम पैन हेड रिवेट का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, मशीन उपकरण में स्नेहक के इस्तेमाल का मुख्य उद्देश्य खाली स्थान करना है। जो मशीन उपकरण होती हैं उनके अंदर हम स्नेहक लुब्रिकेंट करते हैं, उसके इस्तेमाल का मुख्य कारण क्या है वो बताना है हमें। ऑप्शन हमारे पास करीबी संपर्क के लिए संयोजन पुर्जों को गीला करना, बी ऑप्शन है मशीन पुर्जों को गर्म होने से बचाना, सी ऑप्शन है संयोजन पुर्जों के बीच घर्षण को न्यूनतम करना, डी है संयोजन पुर्जों को ठंडा करना। तो जो हमारा मशीन उपकरण के अंदर हम स्नेहक प्रयोग करते हैं उसका मेन पर्पज है जो संयोजन पुर्जे मैचिंग पार्ट हैं उनके बीच घर्षण न्यूनतम हो। सी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, संयोजन पुर्जों के बीच घर्षण को न्यूनतम करना।
मैचिंग पार्ट के बीच जो घर्षण होता है उसको कम करने के लिए हम स्नेहक का प्रयोग करते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, चित्र में दिखाया गया सिंगल स्ट्रेप बट जोड़ है। डायग्राम में चार रिवेट जोड़ दर्शाए गए हैं, इनमें से हमें बताना है कि सिंगल स्ट्रेप बट जोड़ कौन सा है। तो जोड़ दो प्रकार के हो जाते हैं, लेप जोड़ तथा बट जोड़। लेप जोड़ के अंदर क्या होता है पहले आपको बता देते हैं कि एक प्लेट के ऊपर दूसरी प्लेट होती है, ये हमारा लेप जोड़ होता है। और बट जोड़ के अंदर जो प्लेटें होती हैं दोनों, उनके आपस में किनारे मिलते हैं, जैसे ये मिल गए यहाँ पर, और इनके ऊपर स्ट्रिप्स डाल दी जाती है अलग से एक। ओके, तो हमें इस सिंगल स्ट्रिप बट बताना है। तो जिस प्रकार ये है ऐसे की तो तुरंत हटा देना है, उसके अलावा ऑप्शन में से देखना है। तो जैसे फर्स्ट है ये भी बट जोड़ का ही है, लेकिन इसमें दो स्ट्रिप हो जाती हैं, एक ऊपर की स्ट्रिप ये रही और एक नीचे, लेकिन हमें बताना है सिंगल स्ट्रिप। तो जो बी ऑप्शन में है हमारे पास, उसके अंदर अगर साफ डायग्राम बनाएं तो इस प्रकार ये तो हमारी मूल प्लेट हो गई दो, इनके किनारे आपस में मिल गए। इनके अलावा एक स्ट्रिप में प्लेट है, जो ये प्लेट है ये स्ट्रिप में है, तथा ये दो प्लेटें आपस में मूल प्लेटें हैं, तथा ये इनका बीच का जोड़ है। तो बी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा सिंगल स्ट्रिप बट जोड़ के लिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन भी हमारा डायग्राम से है, चित्र में दिखाई गई कौन सी एक स्टेप ड्राइव है। यहाँ पर ड्राइव दिखाई गई है चार प्रकार की, तो इनमें से हमें स्टेप ड्राइव का बताना है कि इनमें से स्टेप ड्राइव कौन सी है। तो हम सभी का कर लेते हैं। फर्स्ट ऑप्शन में है ये open belt drive, first option है हमारा ये ओपन बेल्ट ड्राइव का है। बी ऑप्शन हमारा ये क्रॉस बेल्ट ड्राइव का है, हमें स्टेप का बताना है। जो सी ऑप्शन है हमारा ये स्टेप ड्राइव का है, जहाँ पर स्टेप कोण पुल्ली का प्रयोग किया गया है। और ये चार नंबर है हमारा, ये है समकोण ड्राइव। तो आपको चारों ड्राइव याद रखनी है। ए ऑप्शन में है ओपन बेल्ट ड्राइव, बी में है क्रॉस बेल्ट ड्राइव, सी है जो स्टेप ड्राइव और डी है समकोण ड्राइव। तो हमें स्टेप ड्राइव का पूछा है तो हमारा सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, बेल्ट के फिसलने का कारण है। जो बेल्ट ड्राइव होता है उसके अंदर बेल्ट के फिसलने का क्या कारण होता है? कम तनाव, संपदमान भार, उच्च स्टार्टिंग टॉर्क, शार्क लोड। तो जो बेल्ट फिसलने का मुख्य कारण है वो होता है कम तनाव। ए ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। अगर तनाव कम है बेल्ट के अंदर तो वहाँ पर हमारी बेल्ट फिसल सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा डायग्राम से, चित्र में दिखाए गए तेल कप को पहचानें। ये लुब्रिकेटर हैं चार प्रकार के, इनमें से हमें तेल कप को पहचानना है। तो यहाँ पर हमारा सी ऑप्शन राइट हो जाएगा तेल कप के लिए, सी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा तेल कप।
ये ऑयल कैन हो गया, कैन है फोर्स फीड के अंदर, ये भी फोर्स फीड के अंदर आ जाएगा। ये ग्रीस गन है फोर्स फीड के अंदर, और ये जो तेल कप है ये गुरुत्वाकर्षण विधि के अंदर आ जाता है। सी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, समान व्यास के रस्सी के दो टुकड़ों को जोड़ने के लिए किस प्रकार की गांठ का प्रयोग किया जाता है? समान व्यास की दो रस्सियां हैं, उनको हमें जोड़ना है, तो हम वहाँ पर कौन सी गांठ, नोट जिसे इंग्लिश में बोलते हैं, उसका प्रयोग करेंगे। स्लिप गांठ का, बोलिंग गांठ का, स्क्वायर गांठ का, शिप सेंक गांठ का। तो जो समान व्यास की होती हैं रस्सियाँ, उनके लिए हम स्लिप गांठ का प्रयोग करते हैं। ए ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, स्लिप गांठ। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, चित्र में दिखाए गए बेल्ट फास्टनर का नाम बताइए। एक बेल्ट फास्टनर दिखाया गया है चित्र के अंदर, हमें उसका नाम बताना है। ऑप्शन है crescent plate, wire type, Jackson type, alligator type. तो डायग्राम में दिखाया हुआ जो बेल्ट का फास्टनर है वो है वायर टाइप। सी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, wire type. Okay, next question हमारा है डायग्राम से ही, चित्र में दिखाए गए गियर का नाम बताइए। एक हैंड ड्रिल दिखाई गई है, पोर्टेबल हैंड ड्रिल, उसके अंदर गियर बताना है कि यहाँ पर कौन सा गियर प्रयुक्त हुआ है। ऑप्शन है हमारे पास, एक मिनट, ऑप्शन है bevel gear, spur gear, helical gear, worm gear. तो जो हमारी हैंड ड्रिल मशीनें होती हैं वहाँ पर वेबल गियर का प्रयोग किया जाता है। ए ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, वेबल गियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, युग्म कपलिंग का नाम बताइए जो वृत्त कोणों लार्ज एंगल पर विद्युत का धनात्मक पारेषण ट्रांसमिशन संभव करता है। तो कपलिंग होती है वहाँ पर कौन सी कपलिंग वृत्त कोण अधिक कोण लार्ज एंगल पर विद्युत का धनात्मक पारेषण ट्रांसमिशन करने के लिए संभव है। ऑप्शन हमारे पास, एक मिनट, ऑप्शन है हमारे प्लेट युग्म coupling, universal coupling, slip type coupling, clamp coupling. तो जो लार्ज एंगल के लिए हम यूनिवर्सल कपलिंग का प्रयोग करते हैं, जो लार्ज एंगल पर हमें पारेषण करना हो तो वहाँ पर हमारी कौन सी कपलिंग हो जाएगी, यूनिवर्सल कपलिंग। बी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, यूनिवर्सल कपलिंग। इसका एंगल 15 डिग्री तक हम एंगल पर पारेषण कर सकते हैं, ट्रांसमिशन कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, उस क्लच की किस्म का नाम बताइए जो सिर्फ तभी व्यक्त हो सकते हैं जब क्लच के दो तत्व स्थिर हों। वह कौन सा क्लच है उसका प्रयोग हम वहां पर कर सकते हैं जब दोनों तत्व ही उसके स्थिर हों। डॉग क्लच, कोण clutch, centrifugal clutch, single plate clutch. तो जो सिंगल प्लेट क्लच है हमारी, वो ऐसी क्लच है कि जब दोनों तत्व स्थिर हो तभी हम उसका प्रयोग कर सकते हैं। डी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, single plate clutch. Okay, next question हमारा, चित्र में दिखाए गए सेंट्रीफ्यूगल क्लच को पहचाने। डायग्राम दिया गया है, इसके अंदर चार क्लच दिए हुए हैं, इनमें से हमें सेंट्रीफ्यूगल क्लच को पहचानना है। तो हमारा सी ऑप्शन राइट हो जाएगा सेंट्रीफ्यूगल क्लच के लिए। ये सी ऑप्शन पर है, ये हमारा सेंट्रीफ्यूगल क्लच है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, स्नेहक का श्रेष्ठ उदाहरण अर्ध तरल है। जो स्नेहक होते हैं हमारे लुब्रिकेंट, वो तीन प्रकार के होते हैं, ठोस, अर्ध तरल तथा तरल। तो यहाँ पर अर्ध तरल का श्रेष्ठ उदाहरण पूछा है, ऑप्शन है grease, graphite, castor oil, lard oil. तो जो अर्ध तरल का हमारा श्रेष्ठ उदाहरण है वह हमारा ग्रीस हो जाएगा। ए ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, ग्रीस। उसके अलावा ग्रेफाइट है, ये ठोस स्नेहक है, क्रिस्टल ऑयल तथा रोड ऑयल है, ये दोनों तरल है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, पीटने, हेमरिंग या लपेटने, रोलिंग के द्वारा किस अलोह धातु की तनन शक्ति को बढ़ाया जा सकता है? पीटने तथा रोलिंग के द्वारा हम किस अलोह धातु की तनन शक्ति को बढ़ा सकते हैं? ऑप्शन है सीसा, तांबा, टीन, जस्ता। तो तनन शक्ति को बढ़ाने के लिए हम अगर रोलिंग करते हैं या हेमरिंग कहते हैं तो वहाँ पर तांबा ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, बी कॉपर, तांबा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, उस औजार का नाम बताइए जिसका प्रयोग सहतीर टिम्बर में बड़ी कीलों को निकालने तथा भारी वस्तुओं के स्थानांतरण के लिए किया जाता है। ओके, उस औजार का नाम बताइए जिसका प्रयोग टिम्बर में बड़ी कीलों को निकालने तथा भारी वस्तुओं के स्थानांतरण के लिए। वेरी मोस्ट क्वेश्चन है, बहुत ही डिफिकल्ट तरीके से पूछा हुआ है कि एक क्वेश्चन के अंदर पूछ लिया है कि कील निकालने के लिए, ओके, कील निकालने के लिए बड़ी कीलों को, और उसी क्वेश्चन के अंदर पूछ लिया है कि भारी वस्तुओं का स्थानांतरण भी करना है। ओके, अगर कील निकालने की बात आती सिर्फ तो हमारा कला हैमर राइट हो जाता, जम्बूर जिसको बोलते हैं कला हैमर, जो फर्स्ट ऑप्शन में दिया है। और यहाँ पर वस्तुओं के स्थानांतरण की भी बात की है तो हमारा राइट हो जाएगा क्रोबार। जो क्रोबार होती है उसके द्वारा हम भारी कीलों को निकाल भी सकते हैं तथा भारी वस्तुओं का स्थानांतरण भी कर सकते हैं। बी ऑप्शन हमारा राइट होगा, क्रोबार।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, गन धातु की एक मिश्र धातु है, जो गन मेटल है वह किसका मिश्रण है, ये बताना हमें। गन मेटल ऑप्शन हमारे पास पीतल, जस्ता एवं सीसा, तांबा सीसा एवं जस्ता, तांबा टीन एवं जस्ता, तांबा टीन एवं व्हाइट मेटल। तो जो गन मेटल है हमारा मिश्रण है वह तांबा टीन एवं जस्ता का मिश्रण है। सी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, तांबा टीन वह जस्ता, गन मेटल। आईटीआई के अंदर तीन तरह की मुख्य पूछी जाती है धातु, गन धातु हो गई, कांसा हो गया और पीतल हो गया। तो गन धातु का तो हो जाएगा तांबा टीन वह जस्ता। उसके अलावा कांसा पूछ लेता आपको, कांसा किसका मिश्रण है, तो कांसा हो जाता है तांबा प्लस टीन का। ओके, अगर पीतल पूछ लिया जाता है तो पीतल हो जाता है तांबा प्लस जस्ता का। ओके, तो तीनों ही याद रखने, तीनों ही वेरी मोस्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, ठोस सोल्डरिंग के प्रयोजन के लिए किस प्रकार की सामग्री का प्रयोग किया जाता है? जो ठोस सोल्डरिंग, ठोस सोल्डरिंग कठोर सोल्डरिंग हो गई हमारी, जिसे ब्रेजिंग भी कहा जा सकता है, में किस सामग्री का प्रयोग किया जाता है? तांबा, टीन, सीसा, लोह है। तो जो ब्रेजिंग है हमारी ठोस सोल्डरिंग, वहाँ पर हम तांबा का प्रयोग करते हैं। ए ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, तांबा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोल्डरिंग आयरन तांबे की बनी होती है। सोल्डरिंग आयरन होती है उसकी टिप, थोड़ा क्वेश्चन में मिस्टेक है, सोल्डरिंग आयरन की टिप तांबे की बनी होती है क्योंकि क्या कारण है कि उसकी सोल्डरिंग आयरन की टिप को तांबे का बनाया जाता है? यह भारी है, उष्मा की कुचालक है, इसका थर्मल विस्तार अधिक है, उष्मा की सुचालक है। तो जो सोल्डरिंग आयरन की टिप होती है उसको तांबे का बनाने का मेन पर्पज होता है कि इसका थर्मल विस्तार अधिक है। सी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। ये सुचालक तो होती है, साथ साथ इसका विस्तार अधिक है, थर्मल विस्तार, ठीक है, इसलिए इसे तांबे का बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, मशीन के लंबवत क्षैतिज स्तरों को जांचने के लिए किस परीक्षण यंत्र का प्रयोग किया जाता है? जो मशीन के लंबवत होती हैं, क्षैतिज स्तर होते हैं, उनको जांचने के लिए किस परीक्षण यंत्र का प्रयोग किया जाता है? Straight edge, block spirit level, solid test mandrel, try square. तो मशीन के लंबवत क्षैतिज स्तरों को जांचने के लिए हम स्ट्रेट एज का प्रयोग करते हैं। ए ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, straight edge. Okay, next question हमारा, चित्र में दिए गए दोष के प्रकार को पहचाने। रिवेट का एक जॉइंट दिया गया है, इसके अंदर दोष है, उस दोष को प्रकार को पहचानना हमें। ये ऑप्शन पर है हमारे, रिवेट भली भांति स्थित नहीं है, स्नैप उचित ढंग से व्यवस्थित है, रिवेट की लंबाई बहुत लंबी है, रिवेट बहुत छोटी है। तो इसमें रिवेट का हेड साइड हो रहा है, अपनी जगह छोड़ के साइड हो रहा है, तो इसका कारण है रिवेट की लंबाई छोटी है।
डी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, रिवेट बहुत छोटी है जिसके कारण इसका हेड अपने स्थान से अलग हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, पिन का मानक शंकु टेपर क्या है? जो पिन होती है उसका मानक शंकु टेपर क्या होता है? ऑप्शन है एक अनुपात तीस, एक अनुपात चालीस, एक अनुपात पचास, एक अनुपात सात। तो जो पिन का शंकु टेपर होता है वो एक अनुपात पचास का होता है। सी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, एक अनुपात पचास। नेक्स्ट क्वेश्चन है एंड लास्ट क्वेश्चन हमारा, साचे जिंग के प्रकार का नाम बताइए जिसमें आधार प्लेट उपलब्ध नहीं होती। वह कौन सा जिंग है जिसके अंदर आधार प्लेट, बेस प्लेट उपलब्ध नहीं होती? ऑप्शन है plate jig, box jig, trunnion jig, latch jig. तो हमारी जो प्लेट जिंग है ये ऑप्शन में प्लेट जिंग, इसके अंदर आधार प्लेट उपलब्ध नहीं होती। वेरी मोस्ट क्वेश्चन है। इस प्लेट जिंग का दूसरा नाम भी है भाई, जिसे चैनल जिंग बोला जाता है, चैनल जिंग। कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि वह कौन सी प्लेट है जिसके अंदर आधार प्लेट नहीं होती, तो वो प्लेट जिंग की जगह आपको ऑप्शन दे देगा चैनल जिंग, तो वो भी राइट होगा, जिसका इसका रूपांतरण ही है चैनल जिंग। इस प्रकार हमारे 25 क्वेश्चन पूरे होते हैं तथा पेपर के 50 क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कर दीजिए तथा अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। धन्यवाद।